जो भी यहाँ पे अपना सेल्स डोमेन के अंदर अपना करियर बनाना चाहते हैं, चाहे वो फ्रेशर हो या फिर एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स हो, क्योंकि दोस्तों बायजूस कंपनी जो है वो लेकर आई है यहाँ पे एक जॉब अपॉर्चुनिटी जो कि आपकी रहने वाली है बिजनेस डेवलपमेंट एसोसिएट रोल के अंदर, यानी कि एक सेल्स जॉब जो है आपकी होने वाली है। तो जो भी लोग सेल्स जॉब में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो सबसे बेहतर अपॉर्चुनिटी आप लोगों के लिए ये रहने वाली है, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को जो पैकेज कंपनी प्रोवाइड कर रही है वो यहाँ पे सेवन एल पी ए का पैकेज आपको रहने वाला है एज अ फ्रेशर। तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, काफ़ी अच्छा पैकेज जो है कंपनी प्रोवाइड कर रही है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं ऑफिशियल अपडेट जो एच आर की तरफ से आया हुआ है बायजूस के। तो ये आकृति गुप्ता मैम है जो कि एच आर है बायजूस के अंदर, एंड इन्होंने अपने लिंक्डइन के अंदर अपडेट दिया हुआ है कि बायजूस जो है वो हायरिंग कर रहा है यहाँ पे फ्रेशर और एक्सपीरियंस्ड या फिर ले ऑफ पर्सनस के लिए, जो कि हायर कर रहा है यहाँ पे ऑफिस बेस्ड जॉब के लिए, यानी कि आपको यहाँ पे डोर टू डोर विजिट नहीं करना, आपको सिंपली बायजूस के जो ट्यूशन सेंटर्स रहते हैं या फिर जो इनके हेडक्वार्टर्स रहते हैं वहाँ पे आपको बैठना है एंड वहीं से आपको कॉलिंग करनी है इनके कस्टमर्स को, और आपको बिजनेस डेवलपमेंट एसोसिएट प्रोफाइल जो रहेगी उसमें आप एज अ वर्क करोगे। एंड आपको जो रोल रहेगा वो यहाँ पे सिंपल सा रहता है कि आपको बायजूस के जो भी कोर्सेज वगैरह वो यहाँ पे सेल करने होते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे बात करें सबसे पहले अप्लाई कैसे करना है एंड सब चीज़ों की डिटेल जो है इन्होंने गूगल फॉर्म में भी दी हुई है। तो अगर आप अप्लाई करना चाहते हो, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो गूगल फॉर्म के थ्रू। तो यहाँ पे इन्होंने बताया लोकेशन जो है आपकी कोलकाता रहने वाली है, बट अगर आप यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया से हो, मतलब ऑल ओवर इंडिया से आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो कहीं से भी, बट आपको जो ऑफिस है वो कोलकाता लोकेशन में मिलने वाला है। तो अगर आप रीलोकेट कर सकते हो कोलकाता के लिए तो आप यहाँ पे अप्लाई ज़रूर करना। हायरिंग कोलकाता लोकेशन के लिए हो रही है, बट सिर्फ कोलकाता की जो लोग हैं वो यहाँ पे अवेलेबल या फिर यहाँ पे एलिजिबल नहीं है। ऑल ओवर इंडिया से यहाँ पे लोग अप्लाई कर सकते हैं एंड रीलोकेशन भी है। अगर आप यहाँ पे रीलोकेट कर सकते हो तो डेफिनेटली आप अप्लाई करो ऑल ओवर इंडिया से। पैकेज आपको सेवन एल पी ए का रहने वाला है, यहाँ पे आपको फोर एल पी ए फिक्स रहेगा and three L P A variable रहता है। कौन क्वालिफिकेशंस वाले एलिजिबल हैं तो आप हर कोई ग्रेजुएट्स या फिर पोस्ट ग्रेजुएट्स यहाँ पे एलिजिबल रहने वाले हैं जिन्होंने भी ग्रेजुएशन कर रखी है या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखी है, तो आप अप्लाई कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। फ्रेशर्स एक्सपीरियंस सब कैंडिडेट्स यहाँ पे एलिजिबल है और मिनिमम क्वालिफिकेशन के अलावा मिनिमम आपकी जो एज है वो एटीन अबव होनी चाहिए। तो अगर आप एटीन अबव हो सभी तो यहाँ पे अप्लाई कर लेना ज़रूर। Then selection process के बारे में इन्होंने बताया, सबसे पहले अगर आपका एप्लीकेशन शॉर्टलिस्ट होगा तो आपको टेलीफोनिक एच आर इंटरव्यू के लिए कॉल आएगी। Then आपका एक वेबिनार रहता है, अगर आप इस राउंड को क्लियर करते हो तो आपको एक वेबिनार अटेंड करना होता है जो कि टू आवर्स ड्यूरेशन का रहेगा। Then वहाँ पे आपको एक टास्क दिया जाता है, जब आप उस टास्क को कंप्लीट करते हो और टास्क के बेसिस पे आपका एक फाइनल राउंड इंटरव्यू रहेगा। अगर आप उसे क्लियर करते हो तो आप यहाँ पे ज्वाइन करोगे एक परमानेंट एम्प्लॉय जो कि बिजनेस डेवलपमेंट एसोसिएट के रोल पे रहेगा। Then आपके सिलेक्शन के बाद सबसे पहले आपका थ्री वीक्स का एक ट्रेनिंग रहेगा जहाँ पे आपको टेन के स्टाइफंड रहेगा। ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद आपकी Salary जो है सेवन एल पी ए की वहाँ से पेरोल स्टार्ट हो जाता है। तो अप्लाई करने के लिए यहाँ पे एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी है, जो भी करियर सेल्स में देख रहे हो डेफिनेटली अप्लाई करो, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है।
अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे अपना सबसे पहले नेम मेंशन करना है। नेम मेंशन करने के बाद आपको अपना ईमेल आईडी मेंशन करना है। ईमेल आईडी के बाद आप अपना फ़ोन नंबर और अपना फो, फ़ोन नंबर मेंशन करोगे जो आपका अवेलेबल हो व्हाट्सएप के अंदर। Then आपको यहाँ पे अपनी एज मेंशन करनी है। एज के बाद आपको अपना जेंडर चूज़ करना है। जेंडर के बाद आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है वो आप यहाँ पे चूज़ करोगे। आपका हाईएस्ट क्वालिफिकेशन का पासिंग ईयर क्या है। Then अगर आप ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर रहे हो, let suppose आप दिल्ली से अप्लाई कर रहे हो, तो अगर आप रीलोकेट कर सकते हो कोलकाता के लिए तो यहाँ पे आप येस कर देना। अगर आप रीलोकेट नहीं कर सकते तो आप नो कर देना। Then अभी आप क्या करंटली कर रहे हो, लाइक कोई जॉब कर रहे हो या फिर कोई स्टडीज़ परस्यू कर रहे हो या फिर जॉब के लिए ढूंढ रहे हो, तो उसके अकॉर्डिंगली आप यहाँ पे अप्लाई करोगे, चूज़ करोगे। Then आप अगर अपनी कोई स्टडी परस्यू कर रहे हो तो अपने कौन से मोड से कर रहे हो, डिस्टेंस से कर रहे हो, रेगुलर से कर रहे हो या फिर कुछ भी परस्यू नहीं कर रहे हो। Then अगर आप जॉब कर रहे हो तो आपका नोटिस पीरियड कितना रहेगा। Then आपका जो मैरिटल स्टेटस है वो क्या है, मैरिड हो या अनमैरिड हो, तो यहाँ पे आप वो चूज़ कर सकते हो। एंड दोस्तों एक चीज़ मैं बता दूं, यहाँ पे हाईएस्ट जो आपकी एज रहेगी, जो एलिजिबल रहेगी, वो यहाँ पे आपकी थर्टी प्लस रहने वाली है। यानी कि हर एक कैंडिडेट जो एटीन एज से लेकर के थर्टी कैंडिडेट थर्टी एज तक के जो भी एज ग्रुप पे फॉल करते हैं वो लोग यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। तो अठारह साल से तीस साल तक के लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना कि ये एज ग्रुप जो है यहाँ पे एलिजिबल रहने वाले हैं। तो अगर आप अप्लाई करना चाहते हो, ये गूगल फॉर्म का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया हुआ है, तो इसे आप ज़रूर सबमिट कर देना। अगर आपका एप्लीकेशन शॉर्टलिस्ट होता है तो आपको विद इन वन डेज जो है या फिर maximum to maximum two day के अंदर अंदर टू डेज के अंदर अंदर आपको जो है यहाँ पे एच आर की कॉल आ जाएगी एंड आपका टेलीफोनिक राउंड जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। सो, दोस्तों I hope यहाँ पे आपको अपडेट जो है काफ़ी अच्छी लगी होगी। अगर इसी तरह की जॉब अपडेट्स चाहते हो डेली बेसिस पे मिलती रहे तो हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दो एंड हमारा एक व्हाट्सएप ग्रुप भी है जहाँ पे हम आपको जॉब अपडेट्स डेली बेसिस पे प्रोवाइड करते हैं, तो आप वो भी ज्वाइन कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड दोस्तों सबसे बेहतर चीज़ जो रहती है वो याद रखना, जब आप अप्लाई करोगे तो हर एक जो भी क्वेश्चंस है उनको ध्यान से पढ़कर यहाँ पे फिल करना, because इसी के बेसिस पे जो है आपका डायरेक्ट यहाँ पे शॉर्टलिस्ट होने वाला है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी एंड ये अपडेट भी आपको पसंद आया होगा। बाकी हम मिलेंगे आपसे कल एक न्यू वीडियो में एक नए अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।